दोस्तों Ssc gd का आपका एग्जाम लगातार चल रहा है। आज के हुए एग्जाम के आधार पर जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के 100% रियल जो भी क्वेश्चंस मिले हैं उनके एनालिसिस के आधार पर आज का वीडियो तैयार किया गया है। चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है, 2022 में किसे भारतीय विदेश सचिव नियुक्त किया गया? करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन है। ऑप्शन है आपके विजय मोहन क्वात्रा, अरुण मिश्रा, हर्षवर्धन, ए पद्मनाभ। दोस्तों यहाँ एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, यहाँ जो भी ऑप्शन मैंने लगाए हैं ये अपने मन से अनुमान के आधार पर लगाया गया है। ऐसे ऑप्शन आपके एग्जाम में आए भी हो सकते हैं, नहीं भी आए हो सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप सही आंसर को जानिए। तो 2022 में भारतीय विदेश सचिव विजय मोहन क्वात्रा को नियुक्त किया गया। तो सही आंसर क्या होगा? विजय मोहन क्वात्रा। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार का संबंध किस अनुच्छेद से है? आपसे पूछा गया था कि शिक्षा का जो अधिकार है, ठीक है, ये हमारे मौलिक अधिकारों में आता है। 14 साल तक के बच्चों को मुफ्त शिक्षा देने का उसमें आदेश है। तो शिक्षा का अधिकार का अनुच्छेद जो है ये किस अनुच्छेद से, शिक्षा का अधिकार का संबंध किस अनुच्छेद से, ये आपको बताना है, ठीक है। तो आपको क्लियर कर दूं यहाँ पर कि इसका जो सही आंसर है वो है अनुच्छेद 21 ए। जी हाँ दोस्तों, अनुच्छेद 21 ए, शिक्षा का अधिकार का संबंध अनुच्छेद 21 ए से है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। कोली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? नृत्य के ऊपर क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है, चाहे Ssc gd हो, एसएससी एमटीएस हो, ठीक है, या जो भी एसएससी के एग्जाम होते हैं नृत्य के ऊपर क्वेश्चन निश्चित तौर पे पूछे जाते हैं। तो आपसे पूछा गया था आज जो है कोली नृत्य किस राज्य से संबंधित है, तो इसका जो सही आंसर है वो है महाराष्ट्र, ठीक है। जो भी ऑप्शन आपको दिए होंगे उन ऑप्शनों में, ठीक है, महाराष्ट्र सही आंसर था। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? बेसबॉल में टोटल 9 प्लेयर होते हैं। बेसबॉल में 9 खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न विज्ञान से संबंधित प्रश्न है। आपसे पूछा जा रहा है कि किस तत्व का परमाणु क्रमांक 12 होता है। जैसे यहाँ पे ऑप्शन लगा रखा है मैंने, एमजी है, एनए है, मैग्नीशियम है, सोडियम है, कैल्शियम है, आयरन है। तो सही आंसर क्या होगा? मैग्नीशियम। जी हाँ दोस्तों, मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर कितना होता है? 12 होता है। तो मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक कितना हो गया? 12। यही आपका सही आंसर है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न भी नृत्य से संबंधित क्वेश्चन है। फूलदेई त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? त्योहार से संबंधित क्वेश्चन है ये। फूलदेई त्योहार किस राज्य से में मनाया जाता है? फूलदेई त्योहार का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शन है आपके उत्तराखंड, झारखंड, राजस्थान या तमिलनाडु। सही आंसर है उत्तराखंड। चलिए यहाँ पे एक बात क्लियर कर दूं, जो है कि जो फुलदेई त्यौहार है ये उत्तराखंड का त्यौहार तो है, ये तो ठीक है जो है, ठीक है, लेकिन ये कैसा त्यौहार है? ये फसल उत्सव का त्यौहार है, फसल कटाई का त्यौहार है। जी हाँ दोस्तों, और चैत्र महीने की पहली तारीख को ये उत्सव मनाया जाता है उत्तराखंड में। फुलदेई त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? उत्तराखंड में। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। महिला आयोग का गठन कब हुआ? महिला आयोग का गठन हुआ था 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को। सही आंसर क्या है? 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे। चलिए लगे हाथ यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं आपको जो है, महिला आयोग की जो पहली अध्यक्ष थी वो थी श्रीमती जानकी पटनायक, ये भी जान लीजिए, ठीक है। एक्स्ट्रा फैक्ट जो बताए जाते हैं उस पर भी थोड़ा ध्यान दीजिए, एक्स्ट्रा फैक्ट के आधार पर भी क्वेश्चंस बनते हैं, आपका जीके मजबूत होता जाएगा, ठीक है। तो महिला आयोग का गठन कब हुआ था? 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे। और इनकी पहली महिला पहली अध्यक्ष कौन थी? श्रीमती जानकी पटनायक थी, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी स्थापना 1876 में हुई थी? आपसे एक्चुअल में पूछा क्या गया था कि नीचे दिए गए जो भी संस्थाएं हैं उन संस्थाओं में इसकी संस्था की स्थापना 1876 में हुई थी। ऑप्शन है इंडियन नेशनल एसोसिएशन, ब्रह्म समाज, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या आर्य समाज। तो यहाँ पे क्लियर कर दूं आपको जो है कि 26 जुलाई 1876 को जो है इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना हुई थी, ठीक है। किसने किया? सुरेंद्रनाथ टैगोर ने किया। यहाँ पे आपकी जानकारी के लिए और बता दूं, बाद में यही संस्था जो है चल करके आगे जो है इसका कांग्रेस में विलय हो गया, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा इसका? इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? 26 जुलाई 1876 को। तो सही आंसर क्या हो गया? Indian Indian national association. चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। योजना आयोग का नया नाम क्या है? ठीक है, योजना आयोग का नया नाम क्या है आपसे पूछा गया है। तो योजना आयोग का जो नया नाम है वो है नीति आयोग। सही आंसर क्या है? नीति आयोग। चलिए एक चीज और जान लीजिए, नीति आयोग की स्थापना कब हुई? 2015 में हुई। नीति आयोग की स्थापना कब हुई? 2015 में हुई। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, कई बार पूछा जा चुका है। हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलाग किस देश के निवासी थे? तो जान जाइए, हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलाग जो है ये अमेरिका के निवासी थे। कहाँ के थे? अमेरिका के थे, ठीक है। इनको विश्व हरित क्रांति का जनक माना जाता है। नॉर्मन बोरलाग को विश्व हरित क्रांति का जनक माना जाता है, ठीक है। इनको 1970 में नोबेल पुरस्कार भी मिला है, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो गया? अमेरिका। अगला प्रश्न है, अमृत योजना की शुरुआत कब हुई? अमृत योजना की शुरुआत कब हुई? तो सही आंसर है इसका 25 जून 2015 को। जी हाँ दोस्तों, अमृत योजना की शुरुआत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 25 जून 2015 को की गई है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। बांस टपक सिंचाई पद्धति, ठीक है, बम्बू इरिगेशन मेथड, ठीक है, मतलब आपको उस राज्य का नाम बताना है। आपसे पूछा गया था कि उस राज्य का नाम बताइए जहां से बांस टपक सिंचाई पद्धति से सिंचाई की जाती है। ठीक है, ऑप्शन है मेघालय, राजस्थान, केरल, असम। तो इसका जो सही आंसर है वो है मेघालय। जी हाँ दोस्तों, मेघालय में बांस टपक सिंचाई पद्धति से सिंचाई की जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न भी नृत्य से संबंधित क्वेश्चन है। कालबेलिया नृत्य का संबंध किस राज्य से है? ठीक है, कालबेलिया नृत्य का संबंध किस राज्य से है? राजस्थान से है, मिजोरम से है, असम से है या केरल से है? किस राज्य से संबंध इसका है? सही आंसर क्या है? राजस्थान। जी हाँ दोस्तों, कालबेलिया नृत्य का संबंध किस राज्य से है? राजस्थान से है। अगला प्रश्न है साइंस से। दोस्तों अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो, ठीक है, तो इसको लाइक शेयर जरूर करिएगा। ठीक, और आज के वीडियो में जो भी प्रश्न कराए जा रहे हैं, ऐसा नहीं ये सोच के मत छोड़ दीजिएगा चलो देख लिया मैंने काम खत्म हो गया आज का जो है प्रश्न जो आए हैं, ठीक है, अगर ऐसे कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं जिनका एग्जाम अभी नहीं हुआ है तो इन प्रश्नों को दिमाग में बैठा लीजिए आप, क्योंकि ये प्रश्न रिपीट हो सकते हैं, रिपीट हो भी रहे हैं। ठीक है, तो प्रश्न रिपीट हो सकते हैं, इसलिए इन प्रश्नों को ध्यान से दिमाग में बैठा लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख कर कहीं रख लीजिए और याद कर डालिए। ठीक है, क्योंकि जो प्रश्न आते हैं ये एग्जाम में ये रिपीट भी होते हैं। ठीक है, तो जिनका एग्जाम आज हो चुका है तो ठीक है, वो इस वीडियो को अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को शेयर जरूर करें। ठीक है, जिससे उनको भी फ़ायदा पहुँचे। ठीक है, या उनको देखने के लिए सलाह करें, ठीक है, कि ये वीडियो आप देख लीजिए। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। पौधों में भोजन का संग्रह किस ऊतक में होता है? साइंस से प्रश्न है। ठीक है, पौधों में भोजन का संग्रह किस ऊतक में होता है? ऑप्शन है पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, जाइलम या जड़ों में। तो सही आंसर क्या होगा इसका? पैरेन्काइमा। ठीक है दोस्तों, पौधों में भोजन का संग्रह कहाँ होता है? पैरेन्काइमा में होता है। चलिए यहाँ एक लगे यहाँ तो आपको एक बार बता दें, जो है पैरेन्काइमा में फैट है, प्रोटीन है, ठीक है, मतलब वसा है, प्रोटीन है, इन सबसे संबंधित जो मटेरियल होता है वो पैरेन्काइमा में उसका संग्रह होता है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न भी साइंस से संबंधित प्रश्न है। क्विक लाइम या बिना बुझा चूना का सूत्र क्या होता है? देखिए केमिकल फार्मूला के ऊपर क्वेश्चन निश्चित तौर पे आता है। केमिकल फार्मूला के ऊपर मैंने स्पेशल वीडियो भी बना रखा है, ठीक है। एसएससी का जो प्ले लिस्ट है उसमें जाएंगे तो आपको जो है ये मिल जाएगा। उसमें जितने भी इम्पोर्टेंट केमिकल फार्मूलाज हैं डिटेल के साथ है, ठीक है, उनसे क्या बीमारियां होती हैं, उनका क्या उपयोग है, उनसे क्या बनता है, पूरा डिटेल के साथ वीडियो बनाया गया है। तो एसएससी का जो प्लेलिस्ट है, चैनल पे जाएंगे, एसएससी प्लेलिस्ट ओपन करेंगे, उसमें अगर आप देखेंगे तो केमिकल फार्मूला रासायनिक सूत्र नाम से वीडियो बना हुआ है, तो उसको देख लीजिए जरूर एक बार, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन आपसे पूछा गया है क्विक लाइम या बिना बुझा चूना का सूत्र क्या होता है। तो सही आंसर उसका होगा सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड। क्या होता है? कैल्शियम ऑक्साइड, सी ए ओ, बिना बुझा चूना का सूत्र या क्विक लाइम का सूत्र क्या होता है? सी ए ओ। अगला प्रश्न करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन है, समझ लीजिए ये भी करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन है। दूसरे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का विषय क्या था? तो दूसरा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो हुआ था उसका जो विषय था मानवता के लिए योग, मानवता के लिए योग, ये उसका विषय था, थीम थी, ठीक है। यहाँ भी एक चीज और जान लीजिए, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन है ये। मार्च 2022 में किस राज्य सरकार ने ऊंट संरक्षण एवं विकास योजना की शुरुआत की है? दोस्तों स्पेशली अगर करंट अफेयर्स आप तैयार करना चाहते हैं और सेलेक्टेड करंट अफेयर्स के क्वेश्चन तैयार करना चाहते हैं तो एसएससी चाहे आरआरबी का जो मेरा प्लेलिस्ट बना हुआ है उसमें अगर जाएंगे तो करंट अफेयर्स के नाम से बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं और सब 2022 से संबंधित क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप वहाँ प्लेलिस्ट खोल के देखेंगे, क्वेश्चंस को देखेंगे ध्यान से, तो निश्चित तौर पाएंगे जो एग्जाम इस बार आपका हो रहा है SSC gd का, वहाँ से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। जैसे यहाँ भी जो क्वेश्चन मैं अभी करा रहा हूँ आपको सामने, जो क्वेश्चन आज आया था जो है ये कि ऊँट संरक्षण एवं विकास योजना की शुरुआत किस राज्य ने की, ये मैं पहले करा चुका हूँ, ऑलरेडी करंट अफेयर क्वेश्चन में डाल चुका हूँ, बना चुका हूँ, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो करंट अफेयर्स आपका और मजबूत हो जाएगा। खैर फिलहाल इस आंसर का, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? राजस्थान। जी हाँ दोस्तों, वैसे क्वेश्चन बहुत आसान है। ऊंट अगर आ रहा है तो ऊंट का मतलब राजस्थान संबंधित होता है तो ऊंट ही होगा निश्चित तौर पे, और कोई राज्य तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है, क्योंकि ऊँट तो वहीं पाए जाते हैं। तो राजस्थान सरकार ने ऊंट के संरक्षण एवं विकास की योजना की शुरुआत की है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। किस राज्य सरकार ने आंगनबाड़ी में बच्चों को दूध व अंडे देने की शुरुआत की है? अच्छा प्रश्न है। केरल राज्य ने। किस राज्य ने? केरल ने। केरल ने जो है आंगनबाड़ी के बच्चों को दूध व अंडे देने की शुरुआत की है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। मिशन कुशल कर्मी योजना किस राज्य की योजना है? ठीक है दोस्तों, तो बता दूं इसका जो सही आंसर है वो है दिल्ली। ठीक है, मिशन कुशल कर्मी योजना जो है ये दिल्ली सरकार की योजना है।
दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक share ज़रूर करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।